हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo F27 Pro Plus phone में आप लोग टाइम सेट कैसे कर सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo F27 Pro Plus phone है और इस फ़ोन में जो है आपको टाइम सेट करना है, आपके फ़ोन में जो डेट एंड टाइम शो हो रहे गाइस, अगर ये गलत शो हो रहे और आपको सही करके सेट करना है, या अगर आपके फ़ोन में आप लोग टाइम को थोड़ा सा जो फास्ट करके रखना चाहते हो या स्लो करके रखना चाहते हो, या अगर आपके फ़ोन में 24 फोर आवर टाइम दिखा रहे तो आपको 12 आवर करना है, तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में डेट एंड टाइम को सेट कर सकते हो, आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। टाइम सेट करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स का। एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे तो डेट एंड टाइम का ऑप्शन आएगा। डेट एंड टाइम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको डेट एंड टाइम का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर नहीं मिल रहा है इसका मतलब सेट ऑटोमेटिकली का ऑप्शन ऑन है, तो आपको इस सेट ऑटोमेटिकली को ऑफ करना है। ऑफ करते ही डेट एंड टाइम का ऑप्शन आएगा। डेट पे क्लिक करेंगे और ऐसे स्क्रॉल करके आप लोग मंथ को, डेट को, ईयर को सबको चेंज कर सकते हो। यहाँ पर से जो भी चेंज करने कर लीजिए। उसके बाद टाइम पे क्लिक करेंगे तो टाइम को भी आप लोग ऐसे चेंज कर सकते हो, आवर को, मिनट को, ए एम पी एम जो भी यहाँ पर से चेंज करके लगाना है उसको ऐसे स्क्रॉल करके सेट कर लीजिए। उसके बाद ऊपर मिलेगा आपको 24 फोर आवर फॉर्मेट का ऑप्शन। अगर आपके फ़ोन में ये 24 फोर आवर फॉर्मेट का ऑप्शन ऑन है तो आपके फ़ोन में 24 फोर आवर टाइम शो होगा। तो आपको अगर 12 आवर करना है तो 24 फोर आवर फॉर्मेट को ऑफ कर दीजिए। ये सब करने के बाद कुछ नहीं करना है, सीधा बैक चले जाना। ऐसा करते ही आपके फ़ोन में टाइम सेट हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Oppo F27 Pro Plus phone में डेट एंड टाइम को सेट कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।